नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल career point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम साइंस GK के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन लेकर आए हैं, जिनके अंदर आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कराने वाला हूं। तो दोस्तों इस वीडियो को बगैर स्किप किए हुए पूरा लास्ट तक लगाइए, ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों याद रखना, हमारी जो क्लास रहती है वो ऑल इंडिया एग्जाम के लिए रहती है। तो चलिएगा आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिएगा देखते हैं आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन।
चलिए फ्रेंड्स देखिए आज का पहला क्वेश्चन, आर्थ्रोपोडा ग्रुप में निम्न में से कौन सा जंतु आता है? तो सही आंसर होगा देखिए ये सभी, ठीक है, तिलचट्टा, जूं और खटमल, मक्खी, ये तीनों जो है फ्रेंड्स आर्थ्रोपोडा ग्रुप के अंदर आते हैं। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, ये सभी। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए, मनुष्य की मांसपेशियों में किस पदार्थ का एकत्र होने पर थकावट पैदा होती है? देखिए मनुष्य की जो मांसपेशियां होती हैं उनके अंदर कौन सा अम्ल इकट्ठा होता है? लैक्टिक अम्ल, ठीक है। तो लैक्टिक अम्ल की वजह से मनुष्य की मांसपेशियों में थकावट पैदा होती है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, लैक्टिक अम्ल। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोबाइल फ़ोन चार्जर क्या होता है? ठीक है, जो मोबाइल फ़ोन का चार्जर होता है देखिए फ्रेंड्स वो क्या होता है? तो देखिए अपचायी ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है। जो चार्जर होता है ना मोबाइल फ़ोन का वो क्या होता है? अपचायी ट्रांसफार्मर। ऑप्शन सी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं, पीयूष ग्रंथि मानव शरीर के किस भाग में स्थित होती है? तो देखिए पीयूष ग्रंथि जो होती है वो मानव शरीर के किस भाग में होती है? सही आंसर होगा मस्तिष्क में, ठीक है। तो मस्तिष्क के अंदर पीयूष ग्रंथि पाई जाती है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एनीमोमीटर का उपयोग क्या मापने में किया जाता है? तो देखिए सही आंसर होगा पवन का वेग, ठीक है। पवन का वेग मापने के लिए एनीमीटर एनीमोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा, पवन का वेग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? जी फ्रेंड्स देखिएगा, हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? तो सही आंसर होगा राइट ब्रदर्स के, ठीक है। राइट ब्रदर्स के द्वारा हवाई जहाज का निर्माण किया गया। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, राइट ब्रदर्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से किसकी वेदन क्षमता सबसे अधिक है? जी फ्रेंड्स किस किरण की वेदन क्षमता सबसे अधिक होती है? तो गामा किरणों की, ठीक है। तो गामा किरण जो होती हैं उनकी वेदन क्षमता सबसे अधिक होती है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, गामा किरणें। नेक्स्ट देखते हैं, मानव रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? जी फ्रेंड्स देखिएगा, मानव रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो देखिए सही आंसर होगा वास्तविक एवं उल्टा। ठीक है, जो मानव रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है? वास्तविक होता है और उल्टा होता है। ऑप्शन बी आपका सही होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानव रेटिना पर बना प्रतिबिंब वास्तविक एवं उल्टा होता है। नेक्स्ट देखते हैं, वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कवकों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाती है? जी फ्रेंड्स कमेंट करिएगा सही आंसर। वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कवकों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाती है? तो देखिए क्या कहलाती है, माइकोलॉजी। ठीक है, जिसमें कवकों का अध्ययन किया जाता है वो माइकोलॉजी विज्ञान कहलाता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? Very very important question exam में बार बार पूछा गया है। तो देखिए सही आंसर होगा लेनेक। ठीक है, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? लेनेक के द्वारा किया गया था। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सी ग्रंथि वृद्धावस्था में लुप्त हो जाती है? जी फ्रेंड्स कमेंट करिएगा सही आंसर। निम्न में से ऐसी कौन सी ग्रंथि है जो वृद्धावस्था में लुप्त हो जाती है? तो कौन सी? थाइमस ग्रंथि। ठीक है, थाइमस ग्रंथि जो होती है वृद्धावस्था में लुप्त हो जाती है। ऑप्शन डी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं, यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं होगा? जी फ्रेंड्स देखिएगा, यदि माइटोकॉन्ड्रिया में माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है वो काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं होगा? तो देखिए कौन सा, भोजन का ऑक्सीकरण नहीं होगा दोस्तों। ठीक है, जो अगर माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है वो काम करना बंद कर दे तो कोशिका के अंदर जो है भोजन का ऑक्सीकरण होना बंद हो जाएगा। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए देखिए, पत्तियों के दो प्रमुख कार्य होते हैं। तो पत्ती जो होती है देखिए पेड़ों की, वो उनके कार्य क्या होते हैं? तो दो प्रमुख कार्य पूछे गए हैं यहाँ पे, सही आंसर होगा देखिए प्रकाश संश्लेषण व वाष्पोत्सर्जन करना। ठीक है, पत्तियों के दो प्रमुख कार्य कौन कौन से हैं? प्रकाश संश्लेषण करना और दूसरा है वाष्पोत्सर्जन करना। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं, खाना पकाते समय सर्वाधिक मात्रा में निम्न में से क्या नष्ट होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए खाना पकाते समय सर्वाधिक मात्रा में निम्न में से क्या नष्ट होता है? तो सही आंसर होगा, चलिए देखिए विटामिन। ठीक है, अगर आपसे विटामिन भी पूछ लिया जाए वो विटामिन कौन सा है, तो दोस्तों विटामिन सी सर्वाधिक मात्रा के अंदर नष्ट होता है। काफी बार एग्जाम में पूछा गया है कि खाना पकाते समय कौन सा विटामिन जो है सर्वाधिक मात्रा में नष्ट होता है। ठीक है, तो विटामिन सी जो होता है वो सर्वाधिक मात्रा में नष्ट हो जाता है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन खाना पकाते समय सर्वाधिक मात्रा में विटामिन नष्ट हो जाते हैं। ऑप्शन बी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं, रबड़ को मजबूत व उछाल लायक बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? तो देखिए रबड़ को मजबूत उछाल लायक बनाने के लिए इसके अंदर क्या मिलाया जाता है? तो सल्फर मिलाया जाता है इसके अंदर। ठीक है, तो ऑप्शन सी सल्फर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए सही आंसर होगा सीबी देसाई ने। ठीक है, गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार सीबी देसाई के द्वारा किया गया। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा होती है। तो यूरिया जो होता है देखिए उसके अंदर नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? तो सही आंसर होगा 46%। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। देखिएगा सबसे शुद्धतम जल है, सबसे शुद्धतम जल कौन सा होता है? चलिए देखिए वर्षा का जल, जो बारिश होती है वर्षा होती है उसका जो जल होता है वो सबसे शुद्ध जल माना गया है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शुद्ध जल होता है, शुद्ध जल की प्रकृति कैसी होती है? तो देखिए सही आंसर होगा उदासीन। ठीक है, शुद्ध जल जो होता है दोस्तों उसकी प्रकृति कैसी होती है? उदासीन होती है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, किस लोहे में कार्बन की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो देखिए कार्बन की मात्रा किसके अंदर सबसे अधिक होती है? ढलवा लोहा के अंदर। ठीक है, जो ढलवा लोहा होता है उसके अंदर कार्बन की मात्रा सबसे अधिक होती है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए सिंदूर का रासायनिक नाम क्या होता है? मर्क्यूरिक सल्फाइड। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा, मर्क्यूरिक सल्फाइड यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिएगा रेडियो कार्बन डेटिंग से किसका निर्धारण किया जाता है? एग्जाम के अंदर काफी बार पूछा गया है, रेडियो कार्बन डेटिंग विधि से किसका निर्धारण किया जाता है? तो देखिए सही आंसर होगा जीवाश्म की आयु। ठीक है, जीवाश्म की आयु का पता किया जाता है किससे? रेडियो कार्बन डेटिंग विधि से। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलिए, ताप के केल्विन स्केल में जल का क्वथनांक कितना होता है? जी फ्रेंड्स देखिएगा ताप के केल्विन स्केल में जल का क्वथनांक कितना होता है? तो देखिए सही आंसर होगा 373 केल्विन। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, 373 केल्विन यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सबसे कठोरतम धातु है? तो सबसे कठोरतम धातु कौन सी होती है? प्लेटिनम। ठीक है, तो प्लेटिनम जो होती है वो देखिए सबसे कठोर धातु होती है। तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, प्लेटिनम यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी है। दाढ़ी मूछों का निकलना किस हार्मोन से संबंधित है? एलपी के अंदर पूछा गया है, तो देखिए सही आंसर होगा इसका टेस्टोस्टेरोन। ठीक है, दाढ़ी मूछ जो होती है उनका निकलना किस हार्मोन की वजह से होता है? टेस्टोस्टेरोन की वजह से। ऑप्शन बी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं, लाल रक्त कणिकाओं का प्रमुख कार्य होता है। लाल रक्त कणिकाओं का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो सही आंसर होगा, तो देखिए शरीर की हर कोशिका में ऑक्सीजन को पहुंचाना, और दूसरा कार्य होता है दोस्तों कोशिका में CO2 बाहर करना, यानी कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर करना। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लाल रक्त कणिकाओं का प्रमुख कार्य है, ऑप्शन सी जो है वो आपका सही हो जाएगा, ए और बी दोनों। ठीक है, तो शरीर की हर कोशिका के अंदर ऑक्सीजन पहुंचाना और कोशिका से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर करना। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए, हृदय में शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनियों को क्या कहते हैं? तो देखिए हृदय में शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनियों को क्या कहते हैं? सही आंसर होगा धमनी। ठीक है, धमनी कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा, धमनी। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए देखिए, यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए है और माता का रक्त वर्ग ओ है तो बताइए उनके पुत्र का रक्त वर्ग कौन सा हो सकता है? जी फ्रेंड्स देखिए क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा गया है, तो हम इसको फिर से रिपीट करें। देखिए एक पिता का ब्लड ग्रुप जो है ए है, ठीक है, और माता का ब्लड ग्रुप है ओ, तो उनकी जो संतान है, पुत्र है, उसका ब्लड ग्रुप कौन सा होगा, रक्त वर्ग कौन सा होगा? तो देखिए सही आंसर होगा दोस्तों इसका सी, ऑप्शन सी जो है वो आपका सही हो जाएगा, ओ ब्लड ग्रुप होगा। यदि पिता का रक्त वर्ग ए और माता का रक्त वर्ग बी हो तो उनकी जो पुत्र होगा वो ओ ब्लड ग्रुप का होगा। तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट,
सिक्कों का अध्ययन क्या है, कहलाता है? तो देखिए न्यूमिस्मेटिक, ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, न्यूमिस्मेटिक यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो देखिए कहाँ पर है? हैदराबाद के अंदर। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, centre for DNA fingerprint and diagnostic अवस्थित है। तो देखिए कहाँ पर है? हैदराबाद के अंदर। Centre for DNA and fingerprinting diagnostic जो है हैदराबाद के अंदर है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसको कहा जाता है? तो देखिए किसको कहा गया है? लीनियस को। ऑप्शन डी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए, कोशिका का अध्ययन कहलाता है। तो देखिए कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? साइटोलॉजी। ऑप्शन सी आपका सही होगा, साइटोलॉजी यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन जो है स्लाइडन एवं स्वान के द्वारा किया गया था। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो देखिए फाइकोलॉजी, ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? तो देखिए कहाँ पर है? पुणे में। ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, पुणे के अंदर नेशनल केमिकल लेबोरेटरी स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ है? तो मलेरिया रिसर्च सेंटर जो है दिल्ली के अंदर है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अंगूरों का उत्पादन संबंधित है, तो देखिए किससे संबंधित है? वीटीकल्चर से, ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेत्र रोग चिकित्सक कहलाता है, तो नेत्र रोग चिकित्सक क्या कहलाते हैं? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, ठीक है, तो ऑप्शन डी आप, सॉरी ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। नेक्स्ट देखिए, वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर है? इज्जत नगर के अंदर। ऑप्शन सी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो किस में किया जाता है? ऑर्निथोलॉजी में। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो देखिए गांधीनगर के, और गांधीनगर कहाँ पर है? गुजरात के अंदर, ठीक है, गुजरात की राजधानी भी है और गांधीनगर इसकी राजधानी हो जाएगी, और प्लाज्मा अनुसंधान केंद्र जो है गांधीनगर के अंदर है। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान जो है करनाल के अंदर है, और करनाल जो है हरियाणा के अंदर है, ठीक है, तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, वायरस का अध्ययन कहलाता है, वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है? वायरोलॉजी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, वायरोलॉजी यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? बी ए आर सी, देखिए इसकी शॉर्ट फॉर्म होगी, ठीक है, तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है ट्रांबे में अवस्थित है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ है? तो देखिए कहाँ पर है? गुड़गांव में, ठीक है, तो अब इसका नाम बदल दिया गया है फ्रेंड्स, तो अब आपको जो है इसका नाम मिलेगा गुरुग्राम, ठीक है, और ये हरियाणा के अंदर ही है। अगला क्वेश्चन देखिए, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन कहलाता है, तो देखिए जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? पैथोलॉजी। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा कहलाती है, क्या कहलाती है? देखिए एंटोमोलॉजी, ठीक है, ऑप्शन ए आपका सही होगा, एंटोमोलॉजी यहाँ पे राइट आंसर। और आज का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग जो सबसे पहले लेमार्क एवं ट्रेविरेनस के द्वारा किया गया था। ऑप्शन बी आपका सही होगा। तो फ्रेंड्स आई होप आज की वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि वो लोग भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।